महाराष्ट्र में जारी सियासी घमासान के बीच उद्धव ठाकरे ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को लेकर बड़ा हमला बोला है। ठाकरे ने भाजपा को चुनौती देते हुए कहा कि भाजपा में दम हो तो प्रधानमंत्री के नाम पर चुनाव लड़े, मेरे पिता का नाम न ले, फिर देखते हैं कौन जीतता है। महाराष्ट्र के पूर्व मुख्यमंत्री और शिवसेना नेता उद्धव ठाकरे ने रविवार को छत्रपति संभाजीनगर में महाविकास अघाड़ी की रैली को संबोधित करते हुए भाजपा को चुनौती दी है। ठाकरे ने कहा कि देखते हैं कि कौन जीतता है, मोदी या बाला साहेब। उद्धव ठाकरे ने कहा, हमने महाराष्ट्र में भाजपा की मदद की और अब उन्होंने हमारा चिन्ह, नाम और यहां तक कि मेरे पिता को हमसे छीन लिया है। अब भाजपा को नीचे लाने का वक्त आ गया है। मैं चुनौती देता हूं कि भाजपा मोदी के नाम का इस्तेमाल करते हुए महाराष्ट्र आए और मैं आपको अपने पिता के नाम से जवाब दूंगा। देखते हैं कि कौन जीतता है। उन्होंने कहा कि शिवसेना का जन्म भाजपा को आगे ले जाने के लिए नहीं हुआ, शिवसेना का जन्म भूमिपुत्रों और देशभक्तों की रक्षा के लिए हुआ है। उद्धव ठाकरे ने पीएम मोदी और भाजपा को हिंदुत्व विचारक दिवंगत विनायक दामोदर सावरकर के अखंड भारत के सपने को पूरा करने की चुनौती दी है। ठाकरे ने सावरकर गौरव यात्रा को लेकर भाजपा और मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे पर निशाना साधते हुए कहा कि पवित्र भगवा ध्वज उनके हाथों में अच्छा नहीं लगता। ठाकरे ने सवाल किया, सावरकर ने देश की स्वतंत्रता के लिए कठोर कारावास और कठिनाइयां झेली, न कि मोदी को प्रधानमंत्री बनाने के लिए। क्या आप सावरकर के अखंड भारत के सपने को पूरा करेंगे? उद्धव ठाकरे ने कहा, भाजपा और एकनाथ शिंदे के नेतृत्व वाली शिवसेना को सावरकर और सरदार पटेल के आदर्शों पर चलना चाहिए। कुछ समय पहले अमित शाह ने महाराष्ट्र में बीजेपी से उद्धव ठाकरे को उनकी जगह दिखाने को कहा था। ये मेरी जगह है, लेकिन आप हमें पाकिस्तान के कब्जे वाले कश्मीर में जगह कब दिखाएंगे? उद्धव ठाकरे ने भाजपा को भ्रष्टाचार पार्टी करार दिया है। पूर्व सीएम ने दावा किया, इसे भारतीय जनता पार्टी कहना भारत के लोगों का अपमान है। वे भ्रष्टाचार के आरोपों के साथ विपक्षी नेताओं पर हमला करते हैं और उन्हें अपनी पार्टी में शामिल करते हैं, इसलिए सभी भ्रष्ट नेता अब भाजपा में हैं।